धान की स्वस्थ पौध तैयार करने के लिए पोषक तत्वों का भी विशेष महत्व होता है, क्योंकि पोषक तत्व हमारे जो पौध है उसकी मुख्य खुराक होती है और कई बार पोषक तत्वों की कमी होने के कारण भी नर्सरी हमारी जो पौध है वो कमज़ोर रह जाती है। सबसे महत्वपूर्ण पोषक तत्व है नाइट्रोजन। आमतौर पर किसान भाई गोबर की खाद का प्रयोग करते हैं जब हम नर्सरी लगाते हैं और यूरिया का भी प्रयोग करते हैं, फास्फोरस का भी प्रयोग करते हैं, पोटाश का भी प्रयोग करते हैं, लेकिन कई बार ये प्रयोग नहीं कर पाते हैं और मिट्टी में भी नाइट्रोजन की मात्रा पर्याप्त नहीं होती। उस दशा में नाइट्रोजन की कमी हमारी पौध में आ सकती है। नाइट्रोजन की कमी के लक्षण किसान भाई आमतौर पर पहचानते हैं। पत्तों का रंग पीला हो जाता है, खास करके जो नीचे के पत्ते होते हैं। धान की पौध के आप अगर ध्यान से दे, देखें तो पहले नीचे के पत्ते पीले होंगे और ये कमी अगर बरकरार रहती है, जारी रहती है, तो ऊपर के पत्ते भी पीला होना शुरू हो जाते हैं। तो इसके लिए आप 10 से 12 किलोग्राम यूरिया का प्रयोग कर सकते हैं प्रति 1000 वर्ग मीटर क्षेत्र जो नर्सरी का है। आमतौर पे एक हेक्टेयर क्षेत्र की रोपाई के लिए किसान भाई 800 से लेके 1000 वर्ग मीटर क्षेत्र में धान की पौध तैयार करते हैं। कई बार ऐसा भी होता है कि यूरिया लगाने के बावजूद भी हमारी पौध पीली बनी रहती है, तो आपको समझ लेना चाहिए कि ये लोहे की कमी के लक्षण हो सकते हैं। लोहे की कमी के लक्षण जो नाइट्रोजन की कमी के लक्षण है उससे उल्टी तरह से आते हैं। लोहे की कमी के लक्षण पहले ऊपर की पत्ती पे आते हैं, जो ऊपरी पत्तियां होंगी पहले वो पीली होंगी, फिर इसके बाद जो नीचे की पत्तियां हैं वो भी पीली होनी शुरू हो जाएंगी अगर लोहे की कमी लगातार बनी रहती है। कुल मिला के सारा पौधा पीला हो सकता है और बाद में अगर लोहे की कमी ये लगातार बनी रहती है तो ये रंग सफ़ेद में बदल जाता है, यानी पत्ते का रंग सफ़ेद हो जाता है। इसके बाद इस तरह के पौधे सूख जाते हैं और सूखने पर सारे पौधे का रंग भूरा हो जाता है। आप खेत में देख सकते हैं। और ये जो लोहे की कमी है ये खास करके जो उपरालू एरिया है, यानी अगर खेत हमारा समतल नहीं है तो जो ऊपर का हिस्सा है जहाँ पर पानी नहीं रुकता वहाँ पर लोहे की कमी ज़्यादा पाई जाती है। आपको विशेष ध्यान देना है लोहे की कमी पे, क्योंकि इसमें आपकी नर्सरी मर भी सकती है अगर ये कमी इसकी लगातार बनी रहती है। ज़रूरत है इस इस दशा में आपको इसका उपचार करने की। इसके लिए आप आयरन सल्फेट, जिसे फेरस सल्फेट भी कहते हैं, इसका आप दशमलव पाँच प्रतिशत घोल बना सकते हैं। और दशमलव पाँच प्रतिशत घोल बनाने का मतलब ये है कि 100 लीटर आपने पानी पानी लिया तो आधा लीटर आपको आयरन सल्फेट हेप्टाहाइड्रेट लेना है और इसी तरह से दशमलव दो पाँच प्रतिशत का आपको चूने का घोल बनाना है। इसके लिए 250 ग्राम चूना आपको सौ लीटर पानी में डालना है। तो ये दोनों घोल बराबर बराबर मात्रा में आप लें और आवश्यकता अनुसार जो आपका नर्सरी का क्षेत्र है उसमें आप छिड़काव करें। बेहतर तो ये होगा किसान भाइयों कि आप अगर नर्सरी में लगातार पानी बना के रखें और समतल एरिया में आपने नर्सरी ली हो तो उसमें आयरन की कमी आने की नहीं, तो पानी का प्रबंध करके भी हम लोहे की कमी को दूर कर सकते हैं। कुछ मृदाएं ऐसी हैं जहां पर किसान भाई धान की नर्सरी ले रहे हैं, वो जिंक में भी कम हो, कमी हो सकती है। उनमें जस्ते की कमी आमतौर पे हमारी मृदाओं में पाई जा रही है। देश की लगभग 50 प्रतिशत जो हमारी मृदाएं हैं उनमें जिंक की या जस्ते की कमी है। बेहतर यह होगा कि जो किसान भाई जब नर्सरी की बुआई कर रहे हैं उस समय ही जिंक का प्रयोग कर दें। लगभग ढाई किलोग्राम जिंक सल्फेट प्रति 1000 वर्ग मीटर क्षेत्र आपको बुआई के समय पर ही डाल देना चाहिए। अगर किसान भाई नहीं डाल पाते और जिंक की कमी हमारे जो नर्सरी है या पौध है उसमें आ जाती है तो उसका उपचार करना ज़रूरी है। जिंक की कमी के लक्षण हैं कि जो हमारे पौधे होते हैं उन पे छोटे-छोटे भूरे रंग के धब्बे बन जाते हैं, चॉकलेट ब्राउन कलर, जो चॉकलेट का भूरा रंग होता है उस तरह के धब्बे बन जाते हैं। और अगर ये कमी जस्ते की लगातार बनी रहती है तो ये धब्बे फिर फैल जाते हैं, बड़े हो जाते हैं और पूरा पत्ता हमारा सूख सकता है। और ये जस्ते की कमी रोपाई के समय भी आ सकती है, जब हम खेत में रोपाई करते हैं उसके बाद भी जस्ते की कमी आ सकती है। तो इसके लिए हमें जिंक सल्फेट का छिड़काव करना है। जिंक सल्फेट हेप्टाहाइड्रेट उर्वरक आता है, किसान भाई जानते हैं, उसका दशमलव पाँच प्रतिशत का आपको घोल बनाना है और दशमलव दो पाँच प्रतिशत का आपको चूने का घोल बनाना है। यानी 100 लीटर पानी में आधा किलो आपको जिंक सल्फेट हेप्टाहाइड्रेट डालना है। और इसी तरीके से अगर आप चूने का घोल बना रहे हैं तो उसकी 250 ग्राम मात्रा लें 100 लीटर पानी में और आवश्यकता अनुसार घोल बना लें और दोनों घोलों को बराबर बराबर मात्रा में मिलाकर फिर आप इनका छिड़काव कर दें। अगर ये कमी धान की नर्सरी में बनी रहती है तो 8 दिन बाद ये छिड़काव दोहराया भी जा सकता है। किसान भाइयों, आपने देखा कि अगर हम स्वस्थ नर्सरी तैयार करेंगे, मजबूत नर्सरी तैयार करेंगे तो जो मुख्य खेत में जब हम रोपाई करेंगे तो उससे अधिक कल्ले बनेंगे, उसकी जो बालियां अधिक बनेंगी और उससे आपको अधिक पैदावार मिलेगी। साथ ही साथ नर्सरी में आपको सिंचाई का उचित प्रबंध करना है, गर्मी के समय पे पानी नहीं लगाना है। लोहे की कमी या जिंक की कमी आती है, लक्षण बताए गए हैं आपको, उसके हिसाब से उसका आपको उपचार करना है। साथ ही साथ कीट पतंगे और बीमारियों का भी आपको नियंत्रण करना है। अगर आप इन सब बातों का ध्यान रखेंगे, नर्सरी की अच्छे से देखभाल करेंगे तो आपको स्वस्थ पौध की प्राप्ति होगी।